Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. अब मुझे पता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा पैनिक कर रहे हो कि आपको बायोलॉजी एक तो इतना थ्योरी वाला सब्जेक्ट है, ऊपर से है मैम हमने जो चीज़ें पढ़ी थी वो हमको चीज़ें याद नहीं आ रही हैं, सब कुछ दिमाग से इवेपोरेट हो गया है, सब बाउंसर जा रहा है, पढ़ने का टाइम नहीं है, this that this that. सबसे पहले तो रिलैक्स हो जाओ, आपके पास बहुत टाइम है। Okay, you have three days का छुट्टी फॉर बायो पेपर। चौदह तारीख को मैथ्स खत्म होगा तो मैथ्स का दिन आप शाम का यूज़ कर सकते हैं, फिर पंद्रह सोलह तीन दिन आपके पास है बायो का पेपर रिवाइज करने के लिए। और इन्हीं तीन दिनों में हम आपके लिए सुपर रिवीजन सीरीज भी लेकर आ रहे हैं जिसका टाइम टेबल ऑलरेडी हमने लॉन्च कर दिया है। आपका चौदह तारीख को एक सुपर रिवीजन होगा जिसमें पांच चैप्टर्स कवर होंगे, पंद्रह तारीख को एक सुपर रिवीजन होगा जिसमें पांच चैप्टर्स कवर होंगे और सोलह तारीख को एक सुपर रिवीजन होगा जिसमें पांच चैप्टर्स होंगे। प्लस साथ ही साथ आपको पांच प्रैक्टिस पेपर का सोल्यूशन मिलेगा जिसको आप गेस्ट पेपर भी बोल सकते हो, जो कि मॉडल पेपर सोल्यूशन है। और अगर इतना कर लेते हो तो भाई तुमको बायो में टॉप करने से मैं भी नहीं रोक पाऊंगी, क्योंकि इतना अगर मेरे टाइम पे हुआ होता तो डेफिनेटली मेरे हंड्रेड में से हंड्रेड आते। So please stay calm, please relax. आपके लिए मैं आज ये वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं उन बच्चों की हेल्प करने वाली हूँ जिन्होंने साल भर कुछ नहीं किया और जिनकी आत्मा अब जाग रही है कि ma'am please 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 important question बता दो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दो। तो बताते हैं बताते हैं, सब्र रखो, ठीक है? ओके चलो देखो, मैं बार बार बोल रही हूँ कि जिन बच्चों ने सब कुछ पढ़ लिया है वो बच्चे ये वीडियो ना देखें, ओके? या तो टू की स्पीड में देख के खत्म करें, जिन बच्चों को मेरी आवाज सुनना अच्छा लगता है फॉर those. लेकिन जिन बच्चों ने बुक को हाथ ही नहीं लगाया है वो बच्चों से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि कुछ भी नहीं पढ़ा है तो एटलीस्ट ये वीडियो में जो मैं बोल रही हूँ पॉज कर करके लिखते जाओ और बस उतना टॉपिक करके जाओ, आप पास हो जाओगे, अच्छे मार्क्स से पास हो जाओगे। मैं कोई पेपर लीक नहीं कर रही हूँ, मैं कोई आपको पेपर के क्वेश्चन नहीं बता रही हूँ, बट मैं आपको डेफिनेटली वो टॉपिक बताऊंगी कि जिसमें से क्वेश्चन आना कंपलसरी है, इतना मैं गारंटी से बोल सकती हूँ। टॉपिक्स बताऊंगी जिसमें से डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा ही आएगा। पहले ही बोल देती हूँ, जो डिलीटेड चैप्टर्स है उसका क्वेश्चन बैंक करना कंपलसरी है, क्योंकि वो सिर्फ क्वेश्चन बैंक और टेक्स्ट बुक के पीछे से आएगा, और जो चार मार्क के क्वेश्चन है वो सिर्फ एक्सरसाइज से आएंगे। तो ये दो चीजें मैंने आपको पहले ही अनाउंस कर दी है। और बहुत सारे बच्चे जो जेई और नीट को लेकर भी टेंशन ले रहे हैं तो उनका भी मैं एक सोल्यूशन लेकर आई हूँ, और वो है
तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी कॉन्सेप्ट रिलेटेड कोई भी डाउट है, चाहे वो बोर्ड्स का हो या जेई नीट का हो, तो आपके लिए एक ही वन स्टॉप सोल्यूशन है और वो है फीलो ऐप, जो कि 24/7 आपकी हेल्प करने के लिए रेडी है। आपको बस ये तीन स्टेप्स फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड फीलो ऐप करना है। जब आप फीलो सर्च करेंगे तो जो सबसे पहला ऐप आएगा वो आपको इंस्टॉल करना है।
देन आपको अपना मोबाइल नंबर यूज़ करके साइन अप करना है और साइन अप करते ही आप अपने कोई भी डाउट का या तो स्नैप लेकर भेज सकते हैं या तो आप क्वेश्चन को टेक्स्ट के फॉर्म में टाइप भी कर सकते हैं। And once you download, once you upload your question, आप 60 सेकेंड्स के अंदर लाइव एडुकेटर के साथ कनेक्ट कर पाएंगे, जो कि आपका क्वेश्चन लाइव सॉल्व करके देंगे। यानी इमेजिन करो कि आपके जितने भी क्वेरीज हैं वो लाइव आपको सॉल्व करके दिखाई जा रही हैं। सो, ऐसी अपॉर्चुनिटी और कहाँ मिलेगी। तो डाउनलोड फीलो ऐप। और, और, और आपके लिए और एक बहुत अच्छा ऑफर है और वो ये है कि अगर आप हमारा रेफरल कोड यूज़ करते हैं जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, then you will get special 10% discount and you just have to follow these three simple steps. So ask Filo and stay tuned.
चलो, सो नीट वाले बच्चों का भी सोल्यूशन मिल गया। अब स्टार्ट करते हैं अपने बोर्ड्स के प्रॉब्लम को लेकर। तो ध्यान से सुनना मैं क्या बोलने जा रही हूँ, कौन से कौन से चैप्टर से क्या क्या टॉपिक करना है। अब ध्यान से देखो, अपना जो फर्स्ट चैप्टर है reproduction in lower and higher plants, बिल्कुल टाइम पास नहीं करेंगे, मैं थोड़ा फास्ट बोलूंगी, आप 1.5 की स्पीड में ये वीडियो देखो, लेकिन लिखते जाना, ओके। और ये वीडियो उन बच्चों के लिए जिन्होंने साल भर कुछ नहीं किया है, बस उनको ही फॉलो करना है, ठीक है। तो अभी देखो, इस पर्टिकुलर चैप्टर में से आपको स्ट्रक्चर ऑफ एंथर का डायग्राम कंपलसरी करना है, okay, this is very important, structure of anther. उसके बाद आपको ये पैराग्राफ, ये पैराग्राफ में से पोलन वायबिलिटी का डेफिनेशन करना है, मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट, एनाट्रोपस ओव्यूल और फीमेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट। ये चार डायग्राम आपको कंपलसरी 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 करने हैं। So please don't skip these things. और उसके बाद आपका ये जो पॉलिनेशन वाला कॉन्सेप्ट चालू होता है ना, ये पॉलिनेशन वाले कॉन्सेप्ट में से आपको सिर्फ एग्जाम्पल्स लर्न करने हैं। कौन से पॉलिनेशन का एग्जाम्पल क्या आएगा, प्लीज ये स्किप मत करना, क्योंकि इसमें से एमसीक्यू कभी 100% एक ना एक एमसीक्यू आता ही आता है। और उसके बाद आप सेल्फ फर्टिलाइजेशन कैसे प्रिवेंट कर सकते हो, आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस, इसके सिर्फ 3 टाइप लर्न कर लो भैया, सिर्फ 3 टाइप लर्न कर लो, क्योंकि ये क्वेश्चन 4 मार्क के लिए आ सकता है, ओके। पोलन पिस्टल इंटरैक्शन आता भी है नहीं भी आता है, मैंने इसका एक डायग्राम अपने वीडियो में बताया था, तो वीडियो में से वो डायग्राम देख लो, बाकी ठोकने में तो तुम माहिर हो, मुझे बहुत अच्छे से पता है, ठीक है, ओके। डबल फर्टिलाइजेशन का सिग्निफिकेंस या तो 2 मार्क्स के लिए आएगा या तो डायग्राम आएगा 3 मार्क्स के लिए। सो डबल फर्टिलाइजेशन इंपॉर्टेंट है। 5 डायग्राम मैंने बता दिया, anther, development of male gametophyte, ovule, development of female gametophyte and double fertilization. That's it, that's it from this chapter. इनके आप नाम याद कर लो। न्यूक्लियर एंडोस्पर्म कहाँ देखने को मिलता है? कोकोनट में। सो इसका एग्जाम्पल, सिर्फ एग्जाम्पल, मैं आपको पूरा पढ़ने नहीं बोल रही हूँ, सिर्फ एग्जाम्पल याद कर लो, दैट्स इट, ओके। और लास्ट में ये डेवलपमेंट वगैरह नहीं किया तो भी चलेगा, सिर्फ मोनोकॉट सीड का डायग्राम कर लेना, ओके। और उसके बाद आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि अपोमिक्सिस कितने टाइप की होती है, that's it, that's it from this chapter, बस चैप्टर डन, ओके।
अब आता है, और टेक्स्ट बुक के पीछे से ये जो चार क्वेश्चन है ना, ये चार क्वेश्चंस प्लीज अच्छे से कर लेना। अगर आपको क्वेश्चन आया describe the process of fertilization, सिर्फ फर्टिलाइजेशन लिखा है तो ह्यूमन फर्टिलाइजेशन बोलोगे, अगर डबल फर्टिलाइजेशन लिखा है तो प्लांट फर्टिलाइजेशन आएगा, ठीक है। चलो आते हैं चैप्टर नंबर टू पे। चैप्टर नंबर टू का फर्स्ट पार्ट डिलीटेड है, ओके। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको ये डायग्राम का लेबलिंग्स आना चाहिए और ध्यान से देखो, हाँ, अगर एल एस ऑफ टेस्टिस बोला तो ये डायग्राम आएगा और अगर टी एस ऑफ टेस्टिस बोला तो ये डायग्राम आएगा। तो ये डायग्राम आपको प्रैक्टिस करके जाना है और ये वाले डायग्राम से आपको सिर्फ लेबल्स देख के जाना है, इसको ड्रॉ करने के लिए नहीं आएगा, ओके। इसको ड्रॉ करने के लिए नहीं बोलेंगे, लेकिन इसको ड्रॉ करने के लिए बोल सकते हैं, ठीक है। सो ये दोनों डायग्राम्स हो गए। एक्सेसरी डक्ट्स वगैरह के बारे में पढ़ना है पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो भी चलेगा, ओके। दो एक्सेसरी डक्ट का फंक्शन पढ़ो, दो एक्सेसरी द डक्ट का फंक्शन पढ़ के जाओ, ओके, एनी टू डक्ट्स का फंक्शन, ओके। और लास्ट में ये आपको पता होना चाहिए कि कॉपर्स ग्लैंड मेल का और फीमेल का आ, ये अपना बार्थोलिन ग्लैंड्स दोनों सेम होता है, ये स्टेटमेंट आपको याद रखना है, ठीक है। फिर फीमेल का ये डायग्राम आपको लेबल के लिए आएगा, ठीक है, तो ये डायग्राम करके जाओ, ओवरी वगैरह का नहीं पढ़ा तो भी चलेगा। ये डायग्राम में से भी सिर्फ लेबलिंग के लिए आएगा, इसको ड्रॉ मत करना, ड्रॉ करके टाइम पास मत करना। और ग्राफियन फॉलिकल का डायग्राम ड्रॉ करने के लिए आएगा, so this you have to learn. और उसके बाद में मैमरी ग्लैंड्स वगैरह ड्रॉ करने के लिए नहीं आ सकता। ये सब मैं अपने अंदाजे से बता रही हूँ, जो कि बहुत बार राइट प्रूव हुआ है, ओके। मेंस्ट्रुअल साइकिल में से आपको कोई भी एक साइकिल एक्सप्लेन करने के लिए बोल सकते हैं, तो इसको आप ड्रॉ करके प्रैक्टिस करो बच्चा, क्योंकि इसमें से अगर लेबल आया तो आप लेबलिंग्स भी कर सकते हो, या अगर आपको कोई एक फेज एक्सप्लेन करने बोला तो आप डायग्राम के हिसाब से एक फेज भी एक्सप्लेन कर सकते हो। और जो सबसे फेवरेट क्वेश्चन आता है ओव्यूलेटरी फेज के ऊपर आता है या तो ल्यूटियल फेज के ऊपर आता है, तो ये दोनों फेजेस रीड करके जाना, दैट्स इट. गैमेटोजेनेसिस वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, स्पर्म्स कैसे डेवलप होते हैं और फीमेल स्पेशली ना इसका डिस्टिंग्विश बिटवीन, इसका ना डिस्टिंग्विश बिटवीन आता है, स्पर्मेटोजेनेसिस एंड ऊजेनेसिस, मतलब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का डेवलपमेंट, इसको ड्रॉ करने के लिए भी आ सकता है एंड लेबल करने के लिए भी आ सकता है। सो वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम। आपका अनफर्टिलाइज्ड एग, ध्यान से देखो, ये अनफर्टिलाइज्ड एग है और ये ग्राफियन फॉलिकल है। बहुत सारे गधे, मेरे प्यारे प्यारे गधे जो हैं वो लोग ग्राफियन फॉलिकल और अनफर्टिलाइज्ड एग में कंफ्यूज हो जाते हैं। ग्राफियन फॉलिकल में आपका पूरा टर्शरी मतलब जो बड़ा वाला फॉलिकल है वो आता है और अनफर्टिलाइज्ड एग में सिर्फ ये वाला डायग्राम आता है। तो ग्राफियन फॉलिकल और अनफर्टिलाइज्ड एग में कंफ्यूज मत हो ना, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्टिलाइजेशन आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करने के लिए बोला तो आप मैकेनिज्म, मैंने ना वन शॉट लेक्चर में बहुत सिंपल सा स्टेप बाय स्टेप बताया था, कुछ आठ से नौ स्टेप बताए थे, वो पॉइंटर्स लिख के दो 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 पॉइंट एक्सप्लेन कर दिया तो भी आपको चार में से तीन मार्क्स मिल जाएगा। और इसका सिग्निफिकेंस रट के जाओ, इसका सिग्निफिकेंस रट के जाओ, ओके, क्योंकि सिग्निफिकेंस आता है, या तो प्लांट का फर्टिलाइजेशन का सिग्निफिकेंस आएगा या तो एनिमल्स का, ठीक है।
ओके, उसके बाद क्लीवेज प्रोसेस क्या होता है, इसका डेफिनेशन कर लो और डायग्राम कर लो, थियोरी आप खुद से एक्सप्लेन कर लोगे, डेफिनेशन वर्ड टू वर्ड होना चाहिए। इम्प्लांटेशन क्या होता है, डेफिनेशन करके जाओ। ओके, और गैस्ट्रुलेशन क्या होता है, इसका भी आप डेफिनेशन करके जाओ, डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। ये जो जर्मिनल लेयर्स का फेट है ना, इसका मैंने अपने वन शॉट में एक टेबल बताया था जो मैं महा रिवीजन सीरीज में भी बताने वाली हूँ। सो, आप वो टेबल देख लेना कौन से ऑर्गन कौन से लेयर से बनते हैं, बस इसके एग्जाम्पल्स लर्न करने हैं क्योंकि ये एमसीक्यू में आ सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको प्लेसेंटा का फंक्शन पता होना चाहिए, प्लेसेंटा कब बनता है, थर्ड फर्स्ट ट्राइमेस्टर के थर्ड मंथ में, और इसका फंक्शन क्या है वो पता होना चाहिए, दैट्स इट। और प्लेसेंटा को हम क्या बोलते हैं, आ, ये आ, क्या बोलते हैं उसको, ये दो टिश्यू से बनता है, डुअल ओरिजिन होता है इसका, इसीलिए इसको हम बोलते हैं हीमोकोरियल, यानी फीटस और मदर दोनों से कनेक्टेड होता है। पार्चुरेशन का हार्मोनल लेवल क्वेश्चन आता है, सो इसमें से आप हार्मोनल लेवल क्वेश्चन कर सकते हो। देखो अगर इस चैप्टर में से कुछ भी नहीं किया है ना, कुछ भी कुछ भी कुछ भी नहीं किया है, तो मेल फीमेल का गैमेट का प्रोसेस कर लो, फर्टिलाइजेशन कर लो, ग्राफियन फॉलिकल अनफर्टिलाइज्ड एग का डायग्राम कर लो, बस। जब भगवान भरोसे छोड़ना ही है तो कुछ तो कुछ तो कर लो, बाकी सब छोड़ दो, ठीक है, अगर कुछ भी नहीं किया है तो। ओके, और रिप्रोडक्टिव हेल्थ के गोल्स, अगर टीचर्स का दिमाग अच्छा हुआ ना तो वो ये क्वेश्चन दे देंगे, क्योंकि इसमें आपको फ्री में दो मार्क्स मिल जाएगा। तो इसमें तो आप ठोक सकते हो कि स्कूल्स में सेक्स एजुकेशन देना चाहिए, गुड और बैड बताना चाहिए, etcetera etcetera. Birth control very important, इसमें से एक ना एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, चाहे एमसीक्यू में आए, वन मार्क के लिए आए, टू मार्क के लिए आए, पर आएगा ही आएगा। तो टेम्पररी मेथड्स के एग्जाम्पल्स लर्न करो रे। हेडलाइन, मुझे पता है तुम लोग बहुत स्मार्ट हो, मैम हमको हेडलाइन बता दो, ए तू आगे वाला प्लीज हेडलाइन बता देना, आगे का मैं लिख लूंगा। तो आप खुद से ये हेडलाइंस लर्न करके जाओ और फिर आगे अपना ठोक देना, ठोकना जिंदाबाद। यस एवरीबॉडी, मैकेनिकल मीन्स के एग्जाम्पल्स आपको आ सकते हैं, so make sure that you do this, क्या बोलते हैं इसको, बर्थ कंट्रोल मेथड्स। और उसके बाद लास्ट में अपना आता है एमनियोसेंटेसिस प्रोसेस एक्सप्लेन करने के लिए पूछा तो पूछा, नहीं तो नहीं पूछेंगे, सिर्फ ये डायग्राम रिवाइज कर लो तो आपको सब कॉन्सेप्ट अपने आप समझ में आ जाएगा। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज की दो ही चीजें याद रखनी है, क्या मैम, उसका पॉजिटिव एजेंट और उसका ट्रीटमेंट, बस। ओके, और ये कौन से ऑर्गन को अफेक्ट करता है, इन्फेक्शन साइट, ये तीन चीजें याद रखनी है, causative agent, infection site and treatment. Okay, syphilis किसकी वजह से होता है, गोनोरिया किसकी वजह से होता है। और इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट को हम असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी बोलते हैं। सबका डेफिनेशंस करके जाओ, आईवीएफ का full form, full form and definition, बस, फुल फॉर्म एंड डेफिनेशन, बस, और कुछ नहीं। IVF, gift, ZIFT, sperm, ICSI, artificial insemination etcetera, that's it. Okay, चलो चैप्टर नंबर थर्ड पे आ जाते हैं। देखो चैप्टर नंबर थर्ड जो है आपका तीन से चार मार्क्स का ही इसका वेटेज है। आपको अगर ये पूरा चैप्टर ऑप्शन में छोड़ना है आप छोड़ सकते हो, अगर आपने हाथ ही नहीं लगाया इस चैप्टर को, वैसे तो मैं ऑप्शन में छोड़ने बोलूंगी नहीं क्योंकि दसवीं से आप मेंडल वेंडल पढ़ते आ रहे हो, आपको अच्छे से पता है तो, लेकिन कुछ कुछ बच्चे जिनको डर लगता है जेनेटिक्स से, छोड़ दो। अभी लास्ट मिनट में आपको कुछ मोटिवेट नहीं करने वाली हूँ कि पढ़ो जेनेटिक्स इंपॉर्टेंट है, दो दिन में एग्जाम है मैम, हमको मोटिवेशन नहीं चाहिए, हमको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए। जिन बच्चों को ऑप्शन में छोड़ना है वो ये चैप्टर ऑप्शन में छोड़ सकते हैं, उनको सिर्फ क्या पढ़ना है मैं बता देती हूँ।
टर्मिनोलॉजीज भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, जब नहीं पढ़ा है तो इतना इधर दिमाग डालने की जरूरत नहीं है। मेंडल के तीन लॉस करो, मेंडल के तीन लॉस करो, आपको पूरा चैप्टर ऑप्शन में छोड़ना है छोड़ दो, मेंडल के तीन लॉस करो, ओके विथ एग्जाम्पल। और ये नियो मेंडलिज्म, हाँ टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। तीन law, test cross, back cross, और ये जो नियो मेंडलिज्म है ना, इसका सिर्फ एक एक डेफिनेशंस कर लो। नियो मेंडलिज्म का किधर गया, इनकम्प्लीट डोमिनेंस का डेफिनेशन, को डोमिनेंस का डेफिनेशन, और ये रेशियोज याद रखो बस, ओके। प्लियोट्रॉपी बहुत इंपॉर्टेंट है नियो मेंडलिज्म में से। देखो क्या क्या बोला मैंने, मेंडल के तीन law, test cross, definitions of neo Mendelism, chromosomal theory of inheritance किसने दी थी, सिर्फ साइंटिस्ट का नाम याद रखो, साइंटिस्ट के नाम वाली वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पे अवेलेबल है, सिर्फ सर्च करना है scientist names video GyanLab, आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा, ओके। किसने दिया था क्रोमोसोमल थ्योरी वो याद रखो, क्रोमोसोम का ये वाला टेबल याद रखो, ओके। मोनोसोमी मतलब क्या होता है, नलीसोमी मतलब क्या होता है, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। और वैसे देखा जाए तो पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं तुमको ज्यादा टाइम वेस्ट करने नहीं बोलूंगी। एक्स और वाई क्रोमोसोम का डिस्टिंग्विश पढ़ो, डिस्टिंग्विश, और भैया ये तो गलती से भी मत ऑप्शन में छोड़ना, ओके। पांच चीजें मैंने बोल दी, मेंडल का लॉ, टेस्ट क्रॉस, नियो मेंडलिज्म के डेफिनेशन, क्रोमोसोम्स का टेबल और एक्स और वाई क्रोमोसोम का distinguish between, that's it. Linkage विंकेज याद नहीं हो रहा मत करो, छोड़ दो छोड़ दो, लिंकेज याद नहीं हो रहा छोड़ दो, अगर करना है तो मेरा वीडियो देखो, ओके। ऑटोसोमल इनहेरिटेंस के एग्जाम्पल्स याद रखने कि रिसेसिव डिसऑर्डर कौन सा है और डोमिनेंट डिसऑर्डर कौन सा है। विडोज पीक आपका कौन सा डिसऑर्डर है, it is a dominant disorder, okay, autosomal dominant. Phenylketonuria autosomal recessive disorder है, बस एग्जाम्पल याद रखो, ठीक है। उसके बाद आपका एक कलर ब्लाइंडनेस और एक हीमोफीलिया, दोनों सेम ही है, तो दोनों का एक क्रॉस याद रखना, ठीक है। किया तो ठीक, नहीं तो छोड़ देना। हाँ इसमें से ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हनी बीज वाला, sex determination in honey bees, ये करके जाओ, दैट्स इट। बाकी आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि डाउन सिंड्रोम कभी एक्सप्लेन करने को नहीं आता है, सिर्फ उसका क्रोमोसोम नंबर पता होना चाहिए। डाउन सिंड्रोम में तीन क्रोमोसोम होते हैं ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पे, इसको ट्राइसोमी बोलते हैं। Klinefelter sorry Turner syndrome को हम मोनोसोमी बोलते हैं क्योंकि इसमें एक सेक्स क्रोमोसोम कम होता है, और लाइनफिल्टर सिंड्रोम में तीन सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं। बस सिर्फ क्रोमोसोम नंबर पता होना चाहिए, डाउन सिंड्रोम क्या है, लाइनफिल्टर सिंड्रोम क्या है और टर्नर सिंड्रोम क्या है, दैट्स इट. पूरा ऑप्शन में छोड़ दो चैप्टर, सिर्फ इतनी इतनी सी चीजें कर लो, दैट्स इट, बस। बाकी दिमाग इधर उधर मत भटकाओ। चैप्टर नंबर फोर भी आपका कुछ अप्रोक्सीमेटली फोर टू फाइव मार्क्स का है। चैप्टर नहीं पढ़ा है छोड़ दो, सिर्फ जो बोल रही हूँ वो सुनो, सिर्फ उतना ही करो, सिर्फ चार टॉपिक बोलूंगी उतना ही करना है आपको। ये एक्सपेरिमेंट करने हैं, okay, Griffith experiment, Avery MacLeod McCarty experiment, ये ये और हर्शी एंड चेज एक्सपेरिमेंट, बस।
ये तीन टॉपिक्स करने हैं, हंड्रेड परसेंट इसमें से कुछ ना कुछ आएगा। ये हिस्टोन वाला डायग्राम आपको प्रैक्टिस करना है, ये सेकंड पॉइंट हो गया। उसके बाद ये सब छोड़ दो, रेप्लिकेशन नहीं आता है छोड़ दो। सेमी कंजर्वेटिव मेथड किसमें किया था, मतलब कौन से साइंटिस्ट ने किया था और कौन से ऑर्गेनिज्म में किया था, ये वाला पैराग्राफ, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में आ सकता है। तो दो चीजें बोली मैंने, एक न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर, एक डीएनए का एक्सपेरिमेंट। ये दो बॉक्सेस बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट एमसीक्यू में आएगा, अभी नहीं तो सीईटी में पर आएगा ही आएगा। तो ये दो बॉक्सेस करो, ओके। और उसके बाद ट्रांसक्रिप्शन का डेफिनेशन करो, बस ज्यादा मगजमारी करने की जरूरत नहीं, क्योंकि कुछ नहीं आता तो ये समझेगा ही नहीं, सर के ऊपर से बाउंसर जाएगा। ये टेबल कहाँ गया, हाँ ये वाला पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये वाला पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको तीन टाइप के आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम का फंक्शन बताया है, ओके। जेनेटिक कोड छोड़ दो, इस जेनेटिक कोड में से ना दो चीजें पढ़नी है, genetic code has degeneracy and genetic code is non ambiguous, बस बस सिर्फ ये दो डेफिनेशन, ओके। इनिशिएशन कोडॉन का एग्जाम्पल और टर्मिनेशन कोडॉन के एग्जाम्पल, सिर्फ ये तीन। मैं सच में बोल रही हूँ कि इस चैप्टर में से मैं जो बता रही हूँ ना सिर्फ उतना ही करके जाओ। स्टार्टिंग के तीन एक्सपेरिमेंट, न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर और ये definition, genetic code has degeneracy and non ambiguous वाला, और ये वाला पैराग्राफ आरएनए पॉलीमरेज वाला, और ट्रांसक्रिप्शन का डेफिनेशन, और ये दो बॉक्सेस हो गया, ठीक है। टीआरएनए का फंक्शन पढ़ा तो ठीक है, और ये स्टेप्स वगैरह पढ़े तो ठीक है, इसका सिर्फ वीडियो देख लो, एनिमेशन वीडियो देखो ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन का। हाँ, लैक ओपेरॉन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, लैक ओपेरॉन का डायग्राम और कॉन्सेप्ट वेरी इंपॉर्टेंट, ये करके जाओ, दैट्स इट, हो गया। जीनोम प्रोजेक्ट ये सब तो अभी ऐसा देखा जाए तो कुछ भी आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के ऊपर भी यूजुअली क्वेश्चन नहीं आता है, सिर्फ एक बार रीड कर लेना क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी में भी है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। हो गया चैप्टर फोर डन, ज्यादा मगजमारी नहीं करने का, जितना बोला उतना करें, ठीक है, ओके। और क्वेश्चन बैंक पढ़ लोगे ऑब्जेक्टिव्स के लिए तो अच्छा हो जाएगा, फायदा हो जाएगा। अब आता है अपना chapter number five, only question bank and textual, ठीक है। इसमें से जो खास मैं आपको करने बोलूंगी, देखो एक तो छोटू सा चैप्टर है तो इज्जत से इज्जत से इस चैप्टर का ना वन शॉट देख लेना, ओके, वन शॉट देख लेना और क्वेश्चन बैंक में जितने क्वेश्चन है करके जाना। Chapter number five, chapter number six और चैप्टर नंबर सेवन पूरा, ओके। ये टेबल, ये जो टेबल है ना बच्चा लोग, ये जो टेबल है, इस टेबल में से आपको ये याद रखना है और ये याद रखना है, बस, बाकी कुछ याद नहीं रखना है। और इस पर्टिकुलर ह्यूमन इवोल्यूशन के टेबल से आपको ये नेम्स, अपीयरेंस, उनका फॉसिल किधर मिला, उनका क्रेनियल कैपेसिटी क्या है, बस ये चार कॉलम याद रखने हैं, ठीक है। हो गया चैप्टर फाइव। वन शॉट देखो उसका, वन शॉट कंपलसरी है, क्रोमोसोमल एबरेशंस वगैरह क्वेश्चन बैंक कंपलसरी है। चैप्टर नंबर सिक्स, ये तो गलती से भी ऑप्शन में छोड़ा तो मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, ठीक है, मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। इसमें से आपको रूट का डिस्क्रिप्शन आना चाहिए, वाटर के प्रॉपर्टीज आने चाहिए, ये कंपलसरी है। और आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ रूट हेयर भी पता होना चाहिए और कौन सा वाटर अवेलेबल रहता है। चैप्टर नंबर सिक्स बिल्कुल भी ऑप्शन में नहीं छोड़ना है।
चैप्टर नंबर 5 6 7, ये मैं 10वीं बार बोल रही हूँ, चैप्टर नंबर 5 6 7 11 14 15, 5 6 7 11 14 15, ये चैप्टर्स गलती से भी ऑप्शन में मत छोड़ना, नहीं तो मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, ठीक है। अब आते हैं डायरेक्ट चैप्टर नंबर 7 में। चैप्टर नंबर 7 में आपको सिर्फ 5 हार्मोन्स पढ़ने हैं। उन पांचों हार्मोन्स का, हाँ ये देखो, आपको चैप्टर नंबर 7 में सिर्फ 5 हार्मोन्स पढ़ने हैं और इन पांचों हार्मोन्स का टेबल ऑलरेडी मैंने वन शॉट वाली वीडियो में प्रोवाइड किया है। सिर्फ इसका वन शॉट वीडियो देखो और क्वेश्चन बैंक करो, सिर्फ इसका वन शॉट वीडियो देखो और क्वेश्चन बैंक करो, दैट्स इट। और टेक्स्ट बुक के पीछे जो एक दो क्वेश्चन होंगे वो। अब आता है आपका चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 8 से आपको डर लगता है, कुछ मत करो, कुछ हाथ ही नहीं लगाया तुमने चैप्टर नंबर 8 को, हाथ ही नहीं लगाया, सिर्फ ये टेबल करो, ओके। मैं उन बच्चों के लिए बोल रही हूँ जिन्होंने हाथ ही नहीं लगाया है, तो वो टेबल करके लो, ओके। हाँ, उसके बाद ना ये बोर इफेक्ट, ओके, ये सब बहुत थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, उतना टाइम नहीं है अपने पास, ओके। ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। सर्कुलेशन, ये डबल सर्कुलेशन करो, किस्मत फूटी रही तो सिंगल सर्कुलेशन भी आ सकता है, सो ये दो सर्कुलेशन करो, ओके। हाँ, ये जो रेड ब्लड सेल्स हैं, ये रेड ब्लड सेल्स का आप डायरेक्ट शॉर्ट नोट देख सकते हो, मैंने वन शॉट वीडियो में आपको बताया है, एक फ्लो चार्ट बताया है। और व्हाइट ब्लड सेल्स का भी ना फ्लो चार्ट करो, इसका फ्लो चार्ट करो फ्रॉम वन शॉट, इसका flow chart from one shot lecture मैंने जो दिया है, बस व्हाइट ब्लड सेल्स का, ठीक है। उसके बाद ये स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है। देखो मैं आपको क्या बोल रही हूँ, आपने कुछ नहीं किया इस चैप्टर से तो सिर्फ इतना करके जाओ, ओके। हार्ट का uh, ये अपना वॉल स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, एक्सटर्नल इंटरनल मत करो, सर फट जाएगा। कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट करो, very very important. Conducting system of heart करो, कार्डियक साइकिल का डेफिनेशन, ओके, ये वाला डायग्राम, ओके, और कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला, वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। और उसके बाद बस कर ये सब किया तो ठीक है, ब्लड प्रेशर का डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है और ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, हो गया, बस खत्म। ज्यादा मगजमारी करने की जरूरत नहीं है, बस इस चैप्टर में से कुछ नहीं किया है, इतना टॉपिक कर लेना। चैप्टर नंबर 9 में से कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में से अगर आपने कुछ नहीं किया, देखो मैं थोड़ा फास्ट जा रही हूँ, वीडियो को थोड़ा स्लो करके देखो। कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में से अगर आपने कुछ नहीं किया है तो आप सिर्फ ये सेल्स, ये वाले, इनके नेम्स एंड एग्जाम्पल पढ़ के जाओ, इनका नेम्स एंड फंक्शन, कौन से सेल का क्या फंक्शन है, ठीक है, बस नेम्स एंड फंक्शन पढ़ के जाओ। सिनैप्स का डेफिनेशन करो, ठीक है, इसका डेफिनेशन करो, और यहाँ पे ये जो दिया है ना आपको टाइप्स ऑफ सिनैप्स, इसका डिस्टिंग्विश करो, ये मैंने वन शॉट वीडियो में बताया है, ठीक है, इसका डिस्टिंग्विश करो सिनैप्स का, ठीक है। बाकी ये ये वाला टेबल करके जाना, steps in generation and conduction of nerve impulse. अगर आपको डी डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन एक्सप्लेन करने बोला, चुपचाप ये चार्ट ड्रॉ कर देना, आपको वन से टू मार्क्स मिल जाएगा। ओके, सो ये चार्ट ड्रॉ कर देना और ये वाला डायग्राम बता देना, दैट्स इट। ओके, फिर ह्यूमन नर्वस सिस्टम में से ये तीन लेयर्स, मेनिंजेस के ये तीन लेयर्स, ओके वन मिनट, मेनिंजेस के ये तीन लेयर्स ह्यूमन नर्वस सिस्टम में से, और ये सब छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो। ये फंक्शंस फ्रंटल पराइटल टेम्पोरल के क्या फंक्शंस है, हाइपोथैलेमस का क्या फंक्शन है, ये कौन सा हार्मोन बनाता है, मिड ब्रेन का क्या फंक्शन है, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, और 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 क्या आ सकता है, स्पाइनल कॉर्ड का फंक्शन, और इसके दो डायग्राम, एक टीएस ऑफ स्पाइनल कॉर्ड और एक ये वाला टीएस ऑफ स्पाइनल नर्व, ये दो डायग्राम्स इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, आपको ये पूरा चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है। फोर ब्रेन वाला पार्ट बहुत बड़ा है, सेरिब्रम वाला पार्ट बहुत बड़ा है, मत मत करो, छोड़ दो छोड़ दो, जो बोल रही हूँ सिर्फ उतना करो। सीएनएस पीएनएस का डिस्टिंग्विश बिटवीन कंपलसरी करना है। ओके, इसका SNS and PNS, sorry distinguish between, ये आपको कंपलसरी करना है, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक का ये वाला टेबल, दैट्स इट। और उसके बाद हमने एक टेबल किया था क्रेनियल नर्व्स वाला, किधर गया वो टेबल? हाँ ये वाला टेबल, ये टेबल का मैंने आपको शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म बताया था वन शॉट के लेक्चर में, तो इसका शॉर्ट फॉर्म करो, इसका नाम, इसका टाइप और इसका फंक्शन आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट। बस हो गया। उसके बाद आईज और ईयर्स का पार्ट डिलीटेड है आपके लिए। ये जो हार्मोन्स है ना बेटा, हार्मोन एक्शन, इसका डायग्राम करके जाओ, डायग्राम करोगे तो थियोरी तो आप ठोक ही लोगे, इतना मुझे यकीन है आपके ऊपर। ओके, और मेजर एंडोक्राइन हार्मोन्स में से एंटीरियर पिट्यूटरी के दो हार्मोन, एक ग्रोथ हार्मोन कर लो और एक या तो प्रोलैक्टिन कर लो या तो गोनाडोट्रोपिन कर लो, क्योंकि आपके सेकेंड चैप्टर का ही है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन के चैप्टर का। और ये न्यूरोहाइपोफिसिस, ये कंपलसरी करना है, ऑक्सीटोसिन एंड एडीएच का फंक्शन, ये आपको कंपलसरी करना है, ठीक है। थायराइड ग्लैंड के वजह से डिसऑर्डर्स कौन से होते हैं, इसके डिसऑर्डर्स करके जाओ, इसके डिसऑर्डर्स करके जाओ। ओके, जैसे hyperthyroidism, Graves disease, exophthalmic cretinism, disorders करके जाओ। ओके, और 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 हाँ, एड्रिनल कॉर्टेक्स, ये अपने एड्रिनल ग्लैंड के भी डिसऑर्डर्स करके जाओ, एक थायराइड ग्लैंड के डिसऑर्डर्स, एक एड्रिनल ग्लैंड के डिसऑर्डर्स। ओके, बस खत्म, चैप्टर खत्म। ज्यादा कुछ डिफिकल्ट पार्ट नहीं करने का, सिंपल सिंपल जो अपने को समझ में आता है वो करने का। इसको ऑप्शन में छोड़ दो, इसको ऑप्शन में छोड़ दो टेंथ चैप्टर को। इसमें से सिर्फ तीन चीजें करनी है आपको। क्या तीन चीजें करनी है मैम? एक ये वाला डायग्राम, एक ये वाला डायग्राम ओके। और डिजीजेस का जो टेबल है, डिजीजेस का जो टेबल मैंने वन शॉट में दिया है, ओके, जो टेबल मैंने आपको वन शॉट लेक्चर में प्रोवाइड किया है वो टेबल करके जाना है बस। और एच आई वी वायरस, चार चीजें हो गई, सॉरी, एच आई वी वायरस का डायग्राम, ठीक है, बस। एंटीबॉडी का एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स, डिजीजेस का टेबल और एचआईवी वायरस का डायग्राम, ठीक है। और जो ड्रग्स है ना, लास्ट में जो हमको ड्रग्स का दिया है एक्सप्लेनेशन, ये ड्रग्स में से सिर्फ इसके नाम, नेम, इसका सोर्स और ये कौन से ऑर्गन पे इफेक्ट करता है, ओपियोइड्स किधर पे इफेक्ट करता है, कैनाबिनॉइड्स किधर इफेक्ट करता है और कोकेन क्या करता है, बस इसके फंक्शंस, ये तीन चीजें खत्म, बाकी हो गया इस चैप्टर में और कुछ नहीं है। एनहांसमेंट ऑफ फूड प्रोडक्शन, सीधा सीधा बोलूंगी, question bank plus text book compulsory. इसके सारे टेबल्स आपको करने हैं, विटामिन प्रोडक्शन का टेबल, फर्मेंटेड फूड का टेबल, तो इसमें से जितना बोला है उतना करना है। ये डिलीटेड चैप्टर है, इसमें से कुछ शॉर्टकट में नहीं बताने वाली हूँ मैं, ठीक है। ये कंपलसरी करना ही करना है, उसमें कुछ शॉर्टकट नहीं है। बायोटेक्नोलॉजी के चैप्टर में आपने कुछ नहीं किया है, तो इसमें से आपको क्या करना है मैं बता देती हूँ, ये सब फालतू, हाँ ये पीसीआर इंपॉर्टेंट है, पीसीआर का ये जो स्टेप्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैकेनिज्म वाला पार्ट, ओके, पीसीआर एक हो गया। फिर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो टेबल है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पीसीआर में से दो चीज, बायोटेक्नोलॉजी में से दो चीजें हो गई, एक पीसीआर एक टेबल, ओके। उसके बाद ये डायग्राम, पैलिंड्रोम का डेफिनेशन, और लास्ट में ये अपना किधर गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, ये मेथड्स, इसके स्टेप, मतलब इसका जो ये डायग्राम है ये आप करके जाओ और स्टेप्स आप खुद से लिख सकते हो, ठीक है। सिर्फ टाइटल टाइटल हेडलाइन पढ़ के जाना, उसमें आप एक्सपर्ट हो। बाकी देखो अभी पढ़ने जाओगे तो एग्जाम्पल्स वगैरह पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, लेकिन उतना टाइम नहीं है आपके पास। जीन थेरेपी का डेफिनेशन करके जाओ और डिस्टिंग्विश करके जाओ germ line and somatic cell gene therapy के ऊपर, बस। बाकी पढ़ने जाओगे तो मैं देखना भी नहीं चाहती हूँ क्योंकि इतना कंफ्यूजिंग है। और लास्ट पार्ट, इस चैप्टर का जो लास्ट पार्ट है, बायोएथिक्स, बायोपेटेंट, बायोपायरेसी का डेफिनेशन कंपलसरी विद एग्जाम्पल। पहला बायोपेटेंट किसको मिला था, बायोपायरेसी का एग्जाम्पल हल्दी, नीम, आम, बासमती, और बायोएथिक्स का डेफिनेशन है, इधर पे बायोएथिक्स ऊपर गया, बायोएथिक्स का डेफिनेशन, ये तीन चीजें बस। इस चैप्टर में से तीन ही चीजें करनी है, पीसीआर करना है, आरडीएनए टेक्नोलॉजी करना है और ये लास्ट का डेफिनेशन करना है, ओके, ऑलराइट। चलो thirteen chapter, refer only text book, सिर्फ टेक्स्ट बुक करो, ओनली टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज, इस चैप्टर का सिर्फ टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज करो, ओके। चैप्टर नंबर किधर गया, हाँ चैप्टर नंबर फोर्टीन।
Only question bank plus exercise. और ये डायग्राम्स करके जाना, इसमें से कौन सा डायग्राम मैं बताती हूँ। वन शॉट में मैंने जो बताया था, ये देखो, एक ये वाला कि जेरार्क सक्सेशन किधर स्टार्ट होता है, बेयर रॉक के ऊपर लाइकेन की ग्रोथ स्टार्ट होती है, और एक ये वाला डायग्राम। बस फोर्टीन चैप्टर में से यही दो चीज़ें करनी है। और फिफ्टींथ चैप्टर का भी सिर्फ आपको एक्सरसाइज प्लस कलरफुल बॉक्स, इस चैप्टर का कलरफुल बॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, और क्वेश्चन बैंक, दैट्स इट, सिर्फ डिलीटेड नॉन डिलीटेड पार्ट का। ओके, तो आई होप कि आपको ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बताए हैं इससे अब आपका थोड़ा सा स्ट्रेस कम हुआ होगा। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, ये उस वीडियो उन बच्चों के लिए जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है, इतना इतना करके जाओ बस हो जाएगा, आप अच्छे मार्क्स से पास हो जाओगे, दैट इज माई अश्योरेंस। बस कॉपी मत करना एग्जाम में, और कर रहे हो तो पकड़े मत जाना, ठीक है ना, मत खराब कर देना। तो आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्प करेगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और स्ट्रेस मत लो। सुपर रिवीजन सीरीज में एकदम फोड़ देंगे, बायो में सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी तो आना ही चाहिए बच्चों का, ठीक है। चलो bye bye everybody, all the best, take care, thank you, see you soon.